थे तो पीएफ का इंतज़ार करते थे, कुछ बहुत सारे पैसे जमा किए हैं और फिर पीएफ में से कुछ पैसे विड्रॉ करेंगे या लोन लेंगे। अब क्या हो गया है, अब आपको इंस्टेंट लोन मिल जाता है। अब क्या हो गया है, अब आपको अलग अलग रास्ते पता है कि आप न सिर्फ टीचर हो लेकिन आप उसके अलावा बिजनेस भी कर सकते हैं। तो पहले के ज़माने में लोग ऐसे नहीं थे। पहले ऐसा था कि छः सात बजे तक काम किया और उसके बाद फैमिली टाइम था। अब मेरे पास ना दिन में सोलह घंटे हैं, उसके अलावा बाकी मैं सोता हूँ, तो सोलह में से मेरे ऑफिस में आठ घंटे जाते हैं, तो बाकी के बजे आठ, तो उसमें से मैं पाँच तो और एक्स्ट्रा बिजनेस में यूटिलाइज कर ही सकता हूँ। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, हमारी डिज़ायर सेटअप हमारी जो चेंज हो रही है, उसमें इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन काफ़ी बढ़ गया है और इसका सीधा असर नई जनरेशन पे, नई पीढ़ी पे हुआ है। उनको पता है कि जैसे ही फ़ोन उठाएंगे उसमें आप किसी को भी इमीडिएटली एसएमएस कर सकते हो। पहले के ज़माने में क्या था कि अगर आपको किसी को दूर रहता है उसको कम्युनिकेट करना है तो आपको या तो तार करना होगा या तो पोस्ट कार्ड लिखना होगा, वो दो दिन के बाद मिलेगा या तीन दिन के बाद मिलेगा। तो एक एंटिसिपेटरी वैल्यू जो थी, एक एंटिसिपेशन जो था, वो इंतज़ार, वो इंतज़ार में जो ठहराव था, वो अब ठहराव कहीं है ही नहीं। That pause is removed from our lives. हाँ, तो जब इंतज़ार ही नहीं करना पड़ता है तो, तो अब जब इंतज़ार, नई जनरेशन ऐसी है कि वो इंतज़ार नहीं कर सकती, तो इसका सोल्यूशन क्या है? जब आप पढ़ा रहे हैं तो वो इंतज़ार नहीं कर सकते, they can't wait, they want immediate solutions, फटाफट फटाफट फटाफट। उनको ऐसा है कि बस हमको बस हमको पूरे पांच पेजेस नहीं पढ़ने, हमको एक लाइन में बता दो कि इसमें क्या है। ऐसे होंगे ना आपके स्टूडेंट्स कि यार ये पूरा लंबा चौड़ा भाषण, ये पूरी लोकसभा राज्यसभा में जो लेक्चर्स चल रहे हैं वो हमको नहीं सुनने आपके, आप हमें बता दो इसका जिस्ट क्या है। मैंने कितने लोग ऐसे देखे हैं, कितने यंगस्टर्स जिनको आप पूछें कि आपका हॉबी क्या है, तो कोई रीडिंग तो खास बोलता नहीं आजकल, लेकिन अगर मैं उनसे पूछूं कि आप पढ़ते हैं कभी, तो बोले नहीं, पर लेकिन वो बुक के पीछे जो लिखा होता है ना वो पढ़ लेते हैं, क्योंकि उसमें सब बता देते कि क्या है। तो you don't have to go through all those 150 200 pages, you just go through the synopsis and your home. You don't, so nobody wants to dive deep, nobody wants to get into the depth of things, everybody wants to get the knowledge immediately. મુझे कुछ સોલ્યુશન દે દો, હું આમ છબછબિયા કરીને મને ખબર પડી જાય બધું. કોઈ નાવું નથી ધોધમાર વરસાદમાં, બધાને આમ ઉપર ઉપરથી છબછબિયા કરવા છે, સબકો સતહ પે રહેના હૈ, સપાટી પર રહેવું છે. અને આ સપાટી પર રહેવામાં એક બહુ શેલો માઇન્ડસેટ આપણે ક્રિએટ કરી રહ્યા છે ભેગા થઈને બધા, અનફોર્ચ્યુનેટલી. અને એ ના થાય એની કદાચ જવાબદારી હું એવું માનું છું કે શિક્ષકોની છે, અને માત્ર શિક્ષકોની છે એવું નથી, આમાં પેરેન્ટલ રિસ્પોન્સિબિલિટી પણ આવે છે. પણ હવે એટલે શિક્ષકો પણ એક રીતે તો પેરેન્ટ્સ છે જ, એટલે તમે તમારા બાળકોને તો ઇન્ફ્લુઅન્સ કરી જ શકો. સો હવે આનું સોલ્યુશન શું? હું વિચારતો હતો કે તમારા બાળકો, તમારો લેક્ચર હોય ચાલીસ મિનિટનો, કેટલા કેટલી મિનિટનો હોય છે પીરિયડ? ચાલીસ મિનિટનો, ચાલીસ મિનિટનો, અને એ વીસમી મિનિટે બોર થઈ જાય, તમારે કરવાનું શું?
What is the solution? Okay, I have a solution to offer. I don't know how practical is it. Maybe uh, आपके यहाँ पे जो प्रिंसिपल्स हैं या Trustees हैं उनके लिए ये सोल्यूशन है। मुझे ऐसा लगता है कि जब सब कुछ माइक्रो हो रहा है, जब क्रिकेट टेस्ट मैच हुआ करता था, फिर वो वनडे हुआ, वनडे में से वो टी ट्वेंटी हो गया, अब टेस्ट क्रिकेट कोई देखता नहीं, कौन पाँच दिन का मैच देखेगा, सब छोटे छोटे तीन घंटे में खत्म हो गया खेल। फिल्में पहले के ज़माने में तीन घंटे की हुआ करती थी। अब आप देखिए, आज ये मैं दिल धड़कने दो कल देख के आया, वो दो घंटा पैंतालीस पचास मिनट की है तो थकान लगती है फिल्म में, ऐसा लगता है कि यार फिल्म लंबी है, थोड़ी और कट सकती थी। सबको आदत हो गई अब कितनी, मैक्सिमम दो घंटा बीस मिनट, ढाई घंटा तो बहुत हो गया, उससे ज़्यादा नहीं बैठ सकते, है ना। सब कुछ छोटा होता जा रहा है। जब वो सब माइक्रो हो रहा है, जब अब पहले ब्लॉग हुआ करते थे, फिर ब्लॉग के बाद फिर फेसबुक आया, और फेसबुक पर अब अब ट्विटर है, 140 characters only, not more than that. इससे ज़्यादा पढ़ने का किसी के पास टाइम नहीं है, ना इंटरेस्ट है, ना इंक्लिनेशन है। जब सब कुछ इतना अटेंशन डेफिसिट हो रहा है, जब छोटा छोटा हो रहा है, तो माइक्रो पीरियड्स क्यों नहीं हो सकते? सोच के देखिए, क्यों 40 मिनट का पीरियड लेना है, क्यों 15 मिनट का नहीं हो सकता? सिलेबस कैसे खत्म होगा? होगा ना, वही चीजें आप डिवाइड कर लो, टाइम तो पूरा का पूरा स्कूल का वैसे का वैसा ही है ना। It's just that the interest of the student is maintained, और maybe a different change in one lecture. Why can't you have three lectures in one period itself of 40 minutes? Why don't you yourself bifurcate that time into different subjects? There would be subjects which require more time. There would be subjects which require obviously things at length. But सोच के देखिए, अब कितने सारे लोग यो यो कर रहे हैं, नहीं हो सकता। वो मॉर्निंग मंत्रा याद करो, हम हमारी आदतों के शिकार हैं। जब बदलाव की बात आती है तो हम एक्सेप्ट ही नहीं करते कि ये हो सकता है। मैं ऑप्टिमिस्टिक बंदा हूं, मुझे ऐसा लगता है कि कुछ भी हो सकता है, कुछ भी मुमकिन है अगर आप चाहें तो। चाह के देखिए, क्या ज़रूरी है? अब मैं कोई आमिर खान नहीं हूं तारे ज़मीं पर का कि आपको आके ये कहूं कि ऐसा करिए वैसा करिए, लेकिन क्या ज़रूरी है कि आ, हर लेक्चर को उसी सेटअप में लिया जाए, क्लासरूम के सेटअप में? कितनी स्कूल्स ऐसी हैं जो बच्चों को अलग तरीके से भी पढ़ाया जा सकता है, ऐसा सोचे। क्या ज़रूरी है कि आपको हर चीज़ क्लासरूम में ही पढ़ानी है?
तो बाहर जाके खेल के आए, दूसरे दिन पेरेंट्स ने टीचर वो Principal को कंप्लेन कर दी कि अरे मेरे बेटे के कपड़े गंदे हो गए और ये कौन टीचर है जिसने कीचड़ में खेलने के लिए बोला। और फिर Principal ने टीचर को जाके बोला कि तुम पागल हो क्या, तुम छोड़ो ना यार, पेरेंट्स कंप्लेन कर रहे हैं, क्यों दिमाग में वो। अब टीचर डिमोटिवेटेड कि यार मैं तो कुछ अच्छा सोच रही थी, है ना। यहां पे प्रॉब्लम है। आपको अपने फेवरेट teachers याद हैं? हर किसी को अपने फेवरेट teachers याद हैं? आप सबको याद है ना? आप आंख बंद करिए, उनका चेहरा याद करिए, आ गया? उनकी एक वो खास बात याद करिए जो आपको सबसे ज्यादा पसंद थी। मुस्कुराहट आ गई वो बात याद करते ही, ठीक है। अब आंखें खोलिए। What is that one likability factor in you which your students will remember after 10 years, जब कोई एक और रेडियो जॉकी इसी तरह उनको कहीं एड्रेस कर रहा होगा और पूछ रहा होगा कि आपका फेवरेट टीचर कौन है? Are you the favourite teacher of your students? और अगर हैं तो वो कौन सी बात है आप में, वो लाइकेबिलिटी फैक्टर कौन सा है आपका जो उनको याद रहेगा? जैसे मैं अपने teachers की बात करता हूं। અમારા એક ગણિતના સર હતા, નામ હતું એમનું જીતેન્દ્રભાઈ ગોસલિયા. જેવું બેલ વાગે બધા આવી ગયા છે, ક્લાસમાં ગોઠવાઈ ગયા છે, એના પછી वो पता नहीं इस तरह से वो पांच मिनट तक अलग अलग रिदम्स बजाया करते थे और हम सारे लोग फैसिनेट होते थे उस टाइम पे। वो सिर्फ डस्टर और टेबल की मदद से रिदम बजाते रहते थे, अलग अलग rhythms, all the different tals of music that he would utilize in the first 3 minutes to catch hold of the attention of all the students. And we would be mesmerized. After he finishes playing the duster, we would all clap. And he has caught the attention of all the students. And then he will move to the subject. But that was his talent, which he had utilized in injecting likability in the minds of the students. That was his strength, which he knew कि अगर मैं ऐसा करूंगा तो बच्चों को बड़ा मजा आएगा। एक दूसरे टीचर थे, वो क्लास में आते थे और फिर हमको पूछते थे कि क्या पढ़ना है। हम बोलते थे हमको ये पढ़ना है। फिर उसके बाद वो बोलते थे कि ठीक है ये पढ़ लेते हैं, उसके बाद ना मैं आखिरी टेन मिनट्स जो होंगे उसमें आपको स्टोरी सुनाऊंगा।
तो हम पहले के 20 मिनट इसके लिए पढ़ लेते थे प्रॉपरली, ताकि हमको बाकी जो आखिरी 10 मिनट्स है उसमें स्टोरी सुनने मिले, because his story is used to be very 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 interesting. And he would not only say stories about वो कुछ भी अकबर बीरबल या कुछ भी एंशिएंट पंचतंत्र अमर चित्रकथा। उन्होंने स्टूडेंट्स को न सिर्फ, अ, ऐसा कहता है ना, इसमें एक रिश्ता बन जाता है आपका टीचर के साथ, एक, एक रिश्ता हो जाता है। अब एक टीचर मुझे याद है, वो <laughs> कुछ खास नहीं पढ़ाते थे, लेकिन, लेकिन रिसेस में जब ब्रेक होता था तो उनका जो लंच बॉक्स होता था वो बड़ा इंटरेस्टिंग होता था। और उनको भी ये आदत थी कि बच्चों को बुला के उनके साथ नाश्ता करते थे। तो invariably you would find that that teacher is not in the staff room. That teacher is surrounded by students in the lunch break. So there would be, there would be at least 8 or 9 of them who would want that उनके डब्बा में से टीचर थोड़ा सा एक बाइट ले ले बस। वो उनके लिए बहुत बड़ी बात थी, पता है कि टीचर ने आज मेरे डब्बे में से एक बाइट लिया। और वो लाइकेबिलिटी फैक्टर था उनके लिए। वहां पे वो जब उनके साथ बात करते थे तो students could share personal problems with them. अब, अब ये रैपो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सबसे बड़ा चैलेंज क्या है आज teachers के लिए? सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि स्टूडेंट्स हमें रिस्पेक्ट नहीं करते। सबसे बड़ा चैलेंज कि आप कुछ भी कर लो, आपको रिस्पेक्ट नहीं करते। और इसमें एक प्रॉब्लम पेरेंट्स का है कि वो भी स्टूडेंट्स को कभी बोलते नहीं कि आपको रिस्पेक्ट करना चाहिए, क्योंकि वो teachers के साथ मिसबिहेव करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कुछ देर पहले कि उसने कंप्लेन कर दी कि भाई ये कौन है जो कीचड़ में खेलने के लिए जाने दिया। तो एक तो पेरेंटल प्रॉब्लम तो है ही है, लेकिन दूसरा मैं ऐसा मानता हूं कि respect is not something that can be commanded. It comes from within. It comes naturally. It's a progression. It's a process that happens over a period of time. So it's been 12 years of my association with the city of Ahmedabad as a radio jockey. It's not that in the first few years I had the same connection with the city. It took me time to build a relationship with the city. Similarly, it takes you time to build a relationship with your student. But I'm sure that if you focus on your likability factor, if you focus on your strength and if you know your weaknesses, that is also very important. Because a lot of time teachers miss on their weaknesses and the students are very smart. They will know your weaknesses and then they will not be able to respect you. So you should be smart enough not to let your weaknesses go out. That's the way how you project yourself as a teacher. Otherwise, you are in a problem. Because if the two te- students know that, अरे ये तो ढक्कन है, तो फिर तो ढक्कन है, फिर तो वो लाइफ टाइम हो गया। क्योंकि वो एक बार आपको नाम दे दिया ढक्कन उन्होंने, तो फिर तो लाइफ टाइम सारे बच्चे वैसे ही याद रखेंगे। वैसा पता नहीं चलना चाहिए। आपको अपनी वीकनेस पता होनी चाहिए, आपको अपनी स्ट्रेंथ पता होनी चाहिए, आप अपनी लाइकेबिलिटी पे फोकस करिए। I am sure कि आपका रिश्ता अपने स्टूडेंट्स के साथ पहले जैसा था और आने वाले दिनों में जैसा होगा उसमें बहुत फर्क होगा।
और स्टोरी टेलिंग, मुझे ऐसा लगता है कि कंटेंट को आप अलग नज़रिए से देख सकते हैं, एक ही चीज़ को आप अलग नज़रिए से देख सकते हैं। अब आप सोचिए मेरा काम क्या है एग्जैक्टली? मेरा काम है गाने बजाना। अच्छे नहीं कहे मैंने, क्योंकि अच्छे तो बनते ही नहीं है आजकल, फिर भी मैं बोल रहा हूं आजकल हनी सिंह चलता है, अब कितना सुनोगे आप, लेकिन चलता है और मुझे वो बजाना पड़ता है। जब मुझे वो बजाना पड़ता है तो मुझे कुछ उसके साथ पैरेलली इंटरेस्टिंग बातें करनी पड़ती है। एक ही गाने बजा रहे हैं हम बार बार, कोई नए गाने नहीं बजा रहे हैं। नए गाने कितने आते हैं? इतने ज़्यादा नए गाने अच्छे आते हैं ऐसा तो है नहीं। वही पुराने जो पॉपुलर हैं, दबंग के गाने भी अभी बज रहे हैं और जब तक ये जान के गाने भी अभी भी बज रहे हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि नए गाने कुछ बहुत सारे रोज़ रोज़ नए कंटेंट में इतना ज़्यादा वेरिएशन आ जाता है, ऐसा नहीं है। मेरा काम है गाने बजाना। Apart from playing the songs, how can I present the song in five different ways? My job as a radio jockey is to make the song reach out to you. So how do I ensure that every time I play the song, I don't repeat myself and I don't repeat the previous content? So whenever you listen to the song, you will remember what the content that I have given in a new fashion. तो वो इनोवेशन का स्कोप अगर नहीं है तो भी खड़ा कर सकते हैं हम। तो उसी तरह से आपका जो कंटेंट है उसमें भी शायद इनोवेशन का स्कोप होगा। आपने मे बी कहीं थोड़ा फिक्स फॉर्मेट में आ गए हैं, थोड़ा थक से गए हैं, हो सकता है कभी डिमोटिवेट हो जाते हैं लोग, एक ही काम कर करके बार बार उसकी मोनोटनी से थक जाते हैं। तो हो सकता है कि शायद आप out of the box thinking करना छोड़ दिए हो। मे बी इस वक्त जब मैं ये बात कर रहा हूँ तो शायद आपको ऐसा लगे कि नहीं, अब जब हम पढ़ाएंगे तो उस चीज़ को let us think कि इसी चीज़ को हम अलग अलग पांच तरीके से कैसे प्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैं अपना एग्जाम्पल देता हूँ कि मैं जब भी कोई स्क्रिप्ट के बारे में सोचता हूँ या जब भी मैं कुछ लिखता हूँ तो मैं सेकेंड ड्राफ्ट अप्रोच अपनाता हूँ। I take the second draft approach. Now what is the second draft approach? The second draft approach is that पहला जो मैंने जो, जो चीज़ मैंने लिखी है, ऐसा अज्यूम करते हैं कि मुझे बात करनी है नरेंद्र मोदी की सरकार के सौ दिन खत्म हुए उसके बारे में, तो उसके बारे में मेरे जो फर्स्ट थॉट्स हैं, फर्स्ट ड्राफ्ट थॉट्स, वो मैंने लिख लिए। उसके बाद वो लिख के मैंने फेंक दिया, मैंने उसको फेंक दिया। उसके बाद मैं सेकंड ड्राफ्ट करूंगा। सेकंड ड्राफ्ट जो है वो मॉडिफाइड है, वो थोड़ा फिनिश्ड है, उसको थोड़ा अच्छे से सजाया गया है, उसमें कुछ नई बात लाई है। तब तक वो जो बात है ना मेरे दिमाग में थोड़ी आंच पे, धीमी आंच पे पक चुकी है। मैंने ऑलरेडी फर्स्ट ड्राफ्ट में बहुत कुछ सोच लिया है, उसमें से मैं प्रेसी कर सकता हूँ, मैं चीज़ों को छांट सकता हूँ, काट सकता हूँ, ચાળી શકું છું હું વાતને, અનનેસેસરી વાતો જે હોય એને કાઢી શકું છું. મને જે લાગે કે આ ઇન્ટરેસ્ટિંગ નથી, આ મારા લિસનરને કામ નહીં આવે, એને મજા નહીં આવે, એ વાત હું કાઢી શકું છું. અને હું ફાઇનલી પછી એક ટાઈટ પ્રોડક્ટ બનાવું છું જે પનીર જેવી છે.
બરાબર, જેમાંથી મેં વે બધું કાઢી નાખ્યું છે. તો એ જ રીતે કદાચ તમે તમારા કોન્ટેન્ટમાં પણ સેકન્ડ ડ્રાફ્ટ અપ્રોચ લાવી શકો. એને કારણે તમે કદાચ આઉટ ઓફ ધ બોક્સ વિચારી શકો કે એક જ કોન્ટેન્ટ જે લાસ્ટ યર લાસ્ટ ક્લાસને તમે જે રીતે ભણાવ્યું હતું એની જ વસ્તુ તમે નક્કી કરો કે લાસ્ટ યર મેં જે રીતે ભણાવ્યું એ અમારે આ વખતે ભણાવવું જ નથી, મારે આને આ જ વસ્તુને કોઈ જુદી જ રીતે ભણાવવી છે જે મેં પોતે પહેલાં ટ્રાય ના કર્યો હોય. I am I am doing a film right now. I am working in a Gujarati movie in the lead role. The film is called Vitamin She. S H E, She. Now, can you imagine the first thought that I would have gone through when the film was offered to me? The first thought that came to my mind was कि अगर मैं ये फिल्म करता हूं और अगर मुझे एक्टिंग नहीं आती या फिल्म अच्छी नहीं बनती तो लोग क्या कहेंगे कि 12 सालों तक तुम हर पिक्चर को 5 में से 2 मिर्ची, 3 मिर्ची, 1 मिर्ची दे रहे थे और खुद देखो क्या क्या है, खुद को तो कुछ आता नहीं है, हैं बड़े बोलते फिरते थे ध्वनि तक तो એટલે फाइनल, धूल फाइनल, ये कहेंगे ना लोग। तो फर्स्ट थॉट इज कि यार ब्रांड वैल्यू का क्या होगा, क्या होगा, क्या हुआ अगर नहीं चली तो। तो सेकेंड थॉट ये था कि क्या हो गया अगर नहीं चली तो, तो मेरी failure, my responsibility. The best way to fight your, your fear is to face it. अगर इस फियर में मैं रहा कि यार लोग क्या कहेंगे, नहीं सक्सेसफुल हुआ तो, फेल हो गया तो, तो मैं ये कर ही नहीं पाऊंगा। इससे अच्छा तो एक बार करके देखता हूं। और मैंने ऐसा सोच के रखा है कि हर साल एक ऐसी चीज करनी है जो मैंने पिछले सालों में कभी नहीं की है। Every year I take up one thing that I have not done in the previous year. So maybe this year it is to face the camera. And trust you me, those who know me, they exactly know how I don't like the camera. I don't like to face the camera at all. मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कैमरा। मतलब कोई मुझे फोटो खिंचाने को बोलता है तो भी मुझे अच्छा नहीं लगता है। Not that I will not click photos with you, but if somebody, you know, who knows me personally, they know that मुझे बिल्कुल, मेरे पास मेरी 12 साल की करियर का ना एक भी सेलिब्रिटी के साथ का फोटोग्राफ मेरे पास नहीं है। मेरे घर पे, मेरे घर पे मेरी एक भी कॉपी नहीं है। मेरी बच्चन साहब के साथ फोटो या शाहरुख के साथ फोटो या मैं कहीं लेक्चर ले रहा हूँ ऐसी फोटो या मैं कुछ कर रहा हूँ ऐसी फोटो मेरे घर पे नहीं है, क्योंकि मुझे फोटोज अच्छी नहीं लगती। तो वो इसलिए अच्छी नहीं लगती क्योंकि मुझे कैमरा से डर लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि कोई मुझे देख रहा है, somebody is observing me, somebody is judging me and all. So the best way to fight this fear was to face it, and I faced it.
I shot for the film for the first 15 days in Palanpur, and I am happy that I have got rid of my fear of facing the camera. Why am I sharing this with you? Because अगर मैं नहीं आउट ऑफ द बॉक्स सोचता तो मैं वही रूटीन चीज़ें कर रहा होता ना, मेरी मोनोटोनस लाइफ, जो हालांकि आपको वहां से एक्साइटिंग लगती है लेकिन होती नहीं है। The grass is always greener on the other side. So तो मैं वही गाने बजा रहा होता, रेडियो पे बातें कर रहा होता, और वो तो मेरे लिए एक्साइटमेंट खड़ी हो गई। उसी तरह से आपके लिए भी आपके सिलेबस में वही चीज़ जो आप कर रहे हैं उससे कुछ अलग करने का वक्त आ गया है, क्योंकि that is the only thing that will help you to connect to your audience. And सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मेरे प्रोफेशन की मैं शेयर करना चाहता हूँ वो ये है कि जब भी मैं परफॉर्म करता हूँ तो मैं कुछ सीखता हूँ। एक परफॉर्मेंस के बाद मुझे ऐसा लगता है कि मैं जहाँ से था वहाँ, वहाँ से कुछ दो स्टेप आगे निकला हूँ, वहाँ से कुछ नया किया, वहाँ से कुछ आगे बढ़ा हूँ, थोड़ा ग्रो हुआ हूँ। आपको भी अपने आप को रोज़ ये सवाल पूछना है कि आप कल जैसे थे उससे थोड़ा आगे बढ़े कि नहीं एज ए टीचर। बस अगर उसमें आपको जवाब हाँ मिलता है ना, क्योंकि वो तो आपके अंतरात्मा की आवाज़ है, वो आपके कॉन्शियंस की आवाज़ है, वो आपको सही बोलेगी। That, that will not cheat you and you also don't cheat yourself. अगर वो जवाब, वो आवाज़ को आपने सुन लिया, then you are home, then you, you will score 100 out of 100 as a teacher. ये मेरा सबमिशन है, ये मेरे ऑब्जर्वेशन है। अब ऐसा हो सकता है कि आप इन, इनसे ताल्लुक ना रखते हो, जो मैंने कहा उस, उस बात से सहमत ना हो, या कुछ ऐसी बात है जिसमें आपको कुछ पूछना है तो आप मुझे ज़रूर सवाल पूछ सकते हैं, एंड, uh, मैं अपने तरीके से मुझे जो समझ में आता है वो जवाब देने की कोशिश करूँगा। कोई सवाल अब तक की बात में?
सवाल नहीं है, रिक्वेस्ट है।
हाँ जी बताइए।
एक एक्टिंग का नमूना देखेंगे अभी।
एक्टिंग का नमूना?
ये आपने चालू कर दिया।
अरे एक्टिंग का क्या नमूना? <laughs> एक्टिंग का क्या? अच्छा ठीक है, हाँ कर सकता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन स्क्रिप्ट चाहिए ना।
And song also.
अच्छा वो पहले, अच्छा वो सब करते हैं, वो एंटरटेनमेंट जरूर होगा, लेकिन उससे पहले मैं टॉपिक से रेलेवेंट कुछ सवाल लेना चाहता हूँ। जो हम बात कर रहे थे उससे रेलेवेंट कोई क्वेश्चंस है? जितना मैंने कहा पिछले 45 मिनट्स में, 50 मिनट्स में, उसमें से कोई क्वेश्चन है आपके दिमाग में? Which means I have failed as a teacher, that I.